से अलीफ तर्फ यां दोस्त। आज मैं लेके आया हूं आपके लिए कैमरा कंपारिजन मेट लाइट का और पी दॉन्टी लाइट का होता है तेरस श्चान ऑप रह को मिलते है ले टी लाइट और पी 20 लाइट मेट का फ्रंट सेलफी कैमरा अगर colors की बात करें तो दोनों में ही आपको नैसर मिल रहे हैं मैंने beauty mode on किया है दोनों का ही beauty 5 पे मैंने रखा ताकि आपको clear हो सके beauty mode में दोनों का resolution आपको क्या मिलता है क्या नहीं तो हम आपको शोकर रहे हैं camera P20 light का और meitan light का और meitan light में आपको अपर्चर दोनों में सेम ही देखने को मिलता है 2.0 का पर्चर मिलता है जो के बहुत अच्छे इफक देता है P20 light का camera काफी balance है price की बात करेंगे इसी वीडियो में तो price P20 light की आपको मिलती है 36,000 और meitan light में मिलती है आपको 31,000 की अब बात करेंगे colors की तो दोनों की साइट पर आप देखेंगे के background में दोनों ही focus ही कर पा रहे हैं stabilization की बात करेंगे तो थोड़ा से मैपको तेज़ जाल के दिखाऊंगा कि मेटन light में और P20 light में आपको stabilization क्या मिलती है वैसे तो दोनों के अंदर ही आपको image stabilization देखने को नहीं मिल रही होती जिसकी वज़ा से आपको stabilization proper नहीं मिलती लेकिन अगर देखा जाए तो ओल ओवर दोनों camera ही balance काम कर रहे हैं P20 light में काफी हद तक Hsb clear नजर आ रहे हैं आपको और मेटन light में भी बुरे नहीं हैं लेकिन काफी हद तक P20 light में dynamic range की बात करेंगे तो dynamic range काफी बहतर मिलती है यह दोस्तों अगर यह मेरी वीडियो पसंद आती है लाइक और शेयर सुरूर कीज़ेगा और साथ ही अगर मेर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीज़ेगा ताकि आपको इन फ्यूचर इस तरह की बहुत सरे रिव्यूज की वीडियो आपके नोटिफिकेशन बार में मिल सके हैं यह दोस्तों हम रिकॉर्डिंग कर रह हैं दोनों को है बीटी मोड 5 पर है मैं अपको इन दोनों के स्टैदिलाजेशन की बात करूँ हाँ तो स्टैदिलाजेशन थोड़ा साथिस चाल कर दिखा होगा तो तो चीवं Dear विश्र भी तो कम चैनलं के लिए और में की और सब्सक्राइब करना। भूल येगा अब यह दोस्तों बात करेंगे सेलफी की तो सेलफी दोनों के अंदर यहापको बैलंस मिलती है डानामिक रेंज की बात करें तो मेट 10 लाइट तकरीबन बराबर नजर आए लेकिन अगर एजिस की बात करेंगे तो P20 लाइट में आपको एजिस बहुत अच्छे मिलते हैं एस कंपेर टू मेटन लाइट लेकिन मेटन लाइट भी बहुत अच्छा रहा डेलाइट कंडिशन में अब बात करते हैं पॉट हैट मॉड की पिक्चर की यह पिक्चर मने ली गई है सेम ही पॉजिशन में पॉट हैट मॉड में इसमें आपको पी टुएंटी लाइट में काफी हद तक कस्टमाइजेशन नजर आई ब्यूटी मॉड नजर आया बैक साइड बलर नजर आ रहा है लेकिन मेटन से मेटन लाइट से डानामिक रेंज बैतर नजर आई बैक साइड की कलर्स की बात करें तो फोकसिंग बैतर नजर नजर आ रहे हैं प्राइटनेस दुन्दलापन ज़्यादा नजर आ रहा है लेकिन प्री टुएंटी लाइट में कलर्स भी बहुत अच्छे मिल रहे हैं बैक साइड ब्लर करें हैं अगरा यह चाहिए कि एक फोकस करके बैक साइड ब्लर करना चाहिए तो दोनों ही तकरीवन एक जैसे अब बात करते हैं नाइट मॉड के सेल्फी की तो में टैन लाइट में बहुत ज्यादा नजर आ रहा है आपको पी टुएंटी लाइट में आ अब बात करते हैं सिंपल पिक्चर की तो यह सिंपल पिक्चर मैंने कहांची दोनों ही फॉन में आपको बहुत मॉइस नजर आ रहा है एज़ प्र नजर नहीं आरे डानामिक रेंज प्रॉपर नहीं मिल रही हलागे इसके फ्रेंट लाइट पर आपको फ्रंट श्राइड प्रेंट नहीं मिलता शोला मेंगा पिक्जल से पीटवांट लाइट नाइट मॉट का क्लियर ली विनर होगा मेंट अगर कंपेर करते हैं अब बात करते हैं नाइट के रियर कैमरा की तो यह मैंने पिक्चर खेंची है पॉर्ट एड मॉड में दोनों से ही दोनों ही बैलस अइड है यह अड़ा आएट केमरा में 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 इसके ओर आपशिन डाली है अपने वीडियो के अनलसिस में मेंए वाइड अपरचर में पिक्चर केंची यह पिक्चर भी है इस यह निए फीटवंटे लाइट से मिल रहे हैं अपर्चर लैवल बहुत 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 अब जो दुसरी पिक्चर की बात हम करेंगे तो मेट 10 लाइट में भी आपको रियर साइट पर जो 16 मेकरपिसल के कैमरा मिलता है, उसके अंदर भी वाइड अपर्चर आपको बहुत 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 बैतर मिलता है, यह दोस्तों आप इस पिक्चर को अगर आप देखेंगे, न पिछे सोरज है, काफी डाग नजर आता लेकिन अब मैं थोड़ा सा आपको फोकसिंग की बात करूंगा, तो P20 लाइट और मेट 10 लाइट पे देखेंगे, अब जल्दी फोकस कर पाता है, कौन सा नहीं, दोनों में आपको रियर सेट पर 16 मेकर पिर्जल का कैमरा देखने को मिलते हैं, प्राइस की बात करेंगे, तो प्राइस में आपको पहले ही बता चुका हूँगे, P20 लाइट आपको मिलता है, 36,000 रुपे की प्राइस में, और मेट 10 लाइट आपको मिलता है, 31,000 की प्राइस में, अब स्टेबलाजेशन की बात करेंगे, तो स्टेबलाजेशन आपको दिखाएंगे तेसे चलके P20 लाइट में काफी बहतर स्टेबलाजेशन आपको मिल रही है लेकिन दोनों ही फॉन में इमेज स्टेबलाजेशन नहीं होती तेकिन अलोबर अगर बात करें P20 लाइट के कैमरा की तो कैमरा काफी बहतर काम कर रहा है अब फिर दुबारा फोकस की बात करेंगे तो यह लीव्ज है कुछ हम देखेंगे कौन सा फोन जल्दी फोकस कर पाता है P20 लाइट का फिछ तक बहतर फोकस कर पाता है मेटन लाइट से अब बात करते हैं रियर कैमरा के नाइट मॉड की बात करेंगे rear camera आपको catson नाइट वोड में किया काम करता है किया नहीं nem say पार इसाथ जड़े रहिए ज़्टे हैं कि तरफ ere की तरफ जहहां दोस्तोば अब हम recording करहे हैं p20 लाइट करी और kein light यहां से दोनों एक का यापको 16 megapixel प्लस मेमा पो डेहर क्रीन के मिलता है अब stabilization पीट्वन्टी लाइट के लिए आपको अब बहतर एक्ति की बात करेंगे तो हम आपको मतायेंगे कौन बहतर फोकस करता है कौन सा फोन नहीं दोनों के अंदर ही आपको फोकसिंग तकरीबन सेम मिल रही है तोड़ा सा तेज़ चल के दिखाऊंगा मजीद स्टेपलाजेशन के लिए तो P20 लाइट में आपको काफी बहतर स्टेपलाजेशन मिलती है तो यह था आज का रिव्यू मेटन लाइट को लेके और P20 लाइट को अगर मेटन लाइट की बात करूँगा तो डानामिक रेंज काफी बहतर है लेकिन काफी हद तक नॉइस नजर आता है नाइट मोड में P20 लाइट में स्टेपलाजेशन भी बहतर मिलती है कैम्रा सेट अप भी आपको डूल देखने को मिलता है जैसे के मेटन लाइट मी मिलता है लेकिन कैमरा काफी बहतर दिया हुग है उने P20 लाइट में मैं हूँ अली अबास मास्टेक से इन कमेर्स मुझे बताईएगा कि कौन सा फोन आपको पसंद आता है कौन सा नहीं मुझे अगली वीडियो तक लिए अजाज़ दीजिए अली अबास को अला हाफिज